So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं REC लिमिटेड की, साथ ही हम बात करेंगे सुजलॉन की भी। इन दोनों के बीच अगर देखें एक एग्रीमेंट साइन हुआ है, साथ ही एक बोनस स्टॉक को भी हम देखेंगे जिसमें अगर देखें तो day by day upper circuit भी लग रहा है और काफ़ी तगड़ा बोनस भी कंपनी की ओर से दिया जाना है। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर देना। साथ ही अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हो तो कर लो। बैंक निफ्टी निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, एक बार जाकर आप चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर हम बात कर लें REC लिमिटेड की, मॉर्निंग में स्टॉक काफ़ी हद तक अच्छे रिटर्न देता हुआ हमें नजर आया था। स्टॉक ओपन हुआ था 417 के लेवल पे और स्टॉक ने हाई भी लगाया चार सौ उन्नीस रुपये का, और वही अगर देखें उसके बाद ये स्टॉक साइडवेज जाना स्टार्ट हो गया। यहाँ पर गिरते गिरते स्टॉक अगर आप देखो तो यहाँ पर तीन सौ अट्ठानवे रुपये का लो भी इसने लगाया है, बट उसके बाद इसने सडन एक अच्छी रिकवरी भी बताई, तो ये कुछ अच्छे पॉइंट्स भी नजर आते हैं। एट द एंड स्टॉक ने चार सौ सात रुपये के लेवल पे क्लोजिंग दी, पाँच रुपये पंद्रह पैसे के अराउंड तक के नेगेटिव रिटर्न्स के साथ one point twenty five percent के बेसिस पे। पाँच दिन की अगर बात कर ले स्टॉक चौबीस रुपये पैंतालीस पैसे तक यहाँ पर आप देख सकते हो गिरता हुआ हमें नजर आया है। एक महीने में उनसत्तर रुपये के अराउंड अगर आप देखो बढ़त है, छः महीने में दो सौ पचास रुपये और एक साल में दो सौ तिरानवे रुपये। तो बैक टू बैक स्टॉक ने अगर देखें कंसिस्टेंसी के साथ अच्छे रिटर्न भी दिए हैं। और यहाँ पर आप देखोगे सुजलॉन एनर्जी शेयर बिल्कुल यहाँ पर बड़ा है, कंपनी ने यहाँ पर एक फैक्ट साइन किया है REC के साथ, बिल्कुल एक बड़ी चीज़ हमें देखने को मिलती है, एक पॉजिटिव आंकड़े हमें यहाँ पर देखने को मिले हैं इस पर्टिकुलर शेयर में। इसकी वजह से एक बड़ी न्यूज़ है जिसकी वजह से आप क्लियरली देख सकते हो सुजलॉन में एक बड़ा एक बड़ी बढ़त हमें देखने को मिलती है और एक काफ़ी हद तक पॉजिटिव चीज़ भी हमें देखने को यहाँ पर मिल रही है। साथ ही अगर बात कर ले तो Suzlon Energy rises four percent on repeat order from one hundred ninety three point two megawatt wind power project. तो ये काफ़ी बड़ी बात है और ये प्रोजेक्ट इन्हें मिला है स्टेट ट्रांसमिशन यूटिलिटी की ओर से, तो एक बड़ी चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। और वही अगर देखें तो सॉरी यहाँ पर प्रोजेक्ट मिला है ग्लोबल यूटिलिटी कंपनी की ओर से, तो एक बड़ी चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। और वही अगर देखें तो ये बैक टू बैक कई टाइम से ऐसे ऑर्डर रिसीव कर रहा है, ये चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। और हाल ही में अगर देखें REC के साथ भी एक बड़ी पार्टनरशिप हुई है, उसकी वजह से भी स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स भी यहाँ पर दिए हैं। पिछले पाँच दिन में भी अगर देखें स्टॉक में गिरावट भले ही रही हो, एक महीने में भी गिरावट रही है, बट पिछले एक साल में स्टॉक ने कंसिस्टेंसी के साथ अच्छे रिटर्न भी यहाँ पर दिए हैं। हम बात कर रहे थे REC की, तो REC के लेवल भी हम देख लेते हैं कि इस तरीके से स्टॉक यहाँ पर ट्रेड कर रहा है और आगे हमें किन लेवल्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए। जो लेवल्स हमने पहले आपके साथ शेयर किए थे उन्हीं लेवल्स पे हम अभी भी यहाँ पर अपना भरोसा बनाए रखे हैं। और शेयर ने अगर देखें लास्ट ट्रेडिंग सीजन भी अच्छे रिटर्न दिए थे, स्टॉक मॉर्निंग में यहाँ से ही गिरना स्टार्ट हुआ था, इस पॉइंट से स्टॉक में अगर देखें गिरावट आई थी और यहाँ पर सपोर्ट लेके स्टॉक अगर देखें ऊपर की ओर भी गया था, फिर यहाँ से शेयर में अगर देखें गिरावट भी आना स्टार्ट हो गई। वही अगर देखें स्टॉक ने यहाँ पर एक head and shoulder type pattern भी बनाया, inverted head and shoulder type pattern था, उसके ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में अच्छे रिटर्न थे। बट कल मार्केट अगर देखें काफ़ी हद तक अपसाइड डाउन मोमेंटम बता रहा था, जिसकी वजह से इसमें भी गिरावट आई। But at the end stock इसके ऊपर सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है, तो एक पॉजिटिव चीज़ हमें ये देखने को मिलती है कि इसके ऊपर अगर अच्छे तरीके से सस्टेन कर जाता है तो आने वाले टाइम में चार सौ बीस रुपये के अराउंड तक के रिटर्न में ईजिली दे सकता है। तो यहाँ पर इन चीज़ों के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। साथ ही अगर हम बात कर लें तो आपको एक पॉइंट हमेशा ध्यान रखना चाहिए, ए वाली ट्रेड लाइन आपको ध्यान रखनी है। इस ट्रेड लाइन को अगर ये ब्रेक कर देगा तो शेयर में अच्छे रिटर्न यहाँ से आना स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि एक देखोगे ध्यान से अगर आप देखोगे तो एक प्रॉपर रिजेक्शन लेवल है, यहाँ से गिरावट आई, यहाँ से भी गिरावट आई, तो एक रिजेक्शन लेवल हमें मिल गया है। और साथ ही डाउन साइड की ओर से भी अगर आप देखोगे तो स्टॉक में यहाँ से भी एक सपोर्ट भी आप देख सकते हो, एक सपोर्ट लेवल भी यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। तो ए पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं कि अगर शेयर अगर देखिए तो ऊपर के लेवल के ऊपर सस्टेन कर जाता है, इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को ब्रेक कर देता है तो चार सौ बीस तक तो ये जाएगा ही जाएगा। बट वही अगर डाउन साइड की ओर ब्रेकडाउन देता है तो स्टॉक में एक फॉल भी आ सकता है। तो ये आपको आइडेंटिफाई करा देगा ये लेवल कि हमें किस ओर जाना है, क्योंकि पहले हमने ऐसे ही लेवल के साथ ट्रेड किया था। जैसे ए वाला लेवल आप देख सकते हो, इस लेवल में काफ़ी हद तक हमने काफ़ी कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने देखी थी कि स्टॉक में अगर आप देखोगे एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बना यहाँ पर, उसके बाद स्टॉक में एक ब्रेकडाउन आया, ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक ने यहीं पे सस्टेन करके एक बड़ा फॉल बता दिया। तो एक चीज़ें हैं जो ये प्राइस एक्शन है एक्चुअल में वर्क करता है, काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर काम करता है। तो इन पॉइंट्स के ऊपर आपको ध्यान यहाँ पर देना चाहिए। वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर देखें डाउन साइड की ओर से मैंने सपोर्ट के लिए एक पॉइंट बताया था, उस पॉइंट पे इसने सपोर्ट लिया। ये वाला पॉइंट आप देखो एसेंडल टाइप ट्रायंगल बनाया था, इसने एक ब्रेकआउट मिला, ऊपर की ओर गया, फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बनाया, यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर गया। तो ये पॉइंट भी मैंने आपके साथ शेयर किया था। फिर उसके बाद एग्जैक्टली यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया और यहीं पे सस्टेन करके स्टॉक जो है ऊपर की ओर और भी अच्छे रिटर्न हमें दे सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर फोकस करना चाहिए। तो सुजलॉन के बारे में तो मैंने लेवल बता दिया और स्टॉक ने अगर देखे तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन सैंतीस रुपये इक्कीस पैसे के अराउंड तक की क्लोजिंग यहाँ पर दी है और वॉल्यूम यहाँ पर बड़ा है शेयर में। वॉल्यूम अगर देखोगे आप तो वॉल्यूम काफ़ी हद तक हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। वॉल्यूम किस तरीके से यहाँ पर शेयर में आ, काम कर रहे हैं तो वो चीज़ भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो तीन करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू भी हमें देखने को मिलता है। एक अच्छी चीज़ है, हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक में बढ़त रही है और अभी भी अगर देखिए हंड्रेड परसेंट लोग जो हैं बिल्कुल बाय करने के लिए कह रहे हैं, तो इस चीज़ के ऊपर भी आपको ध्यान देखना है। और वही अगर आप देखोगे स्टॉक को पहले भी हंड्रेड मेगावाट का वाइंड पावर प्रोजेक्ट मिल चुका था, उसके बाद अगर देखें यहाँ पर 193 मेगावाट का वाइंड प्रोजेक्ट मिला। टोटल अगर देखें तो इस पर्टिकुलर शेयर को दिसंबर के मंथ में ही 293 मेगावाट तक का, यानी ऑलमोस्ट 300 मेगावाट तक का ऑर्डर मिल चुका है। तो ये काफ़ी हद तक पॉजिटिव चीज़ है।
तो यहाँ पर हम देखते हैं इसके लेवल्स क्या कहते हैं, सुजलॉन में क्या लेवल्स है, किस तरीके से हमें इसमें आगे बढ़ना चाहिए, तो ये चीज़ भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो स्टॉक में आगे हमें क्या करना चाहिए, तो यहाँ पर अगर देखिए वन आवर के टाइम फ्रेम पर ही देखा जाए तो स्टॉक यहाँ पर अभी गिरावट बता रहा है, बिल्कुल एक गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है। बट स्टॉक को अगर आप पॉजिटिव वे में लेना चाहते हो तो ले सकते हो, क्योंकि एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न आप इसे कंसिडर कर सकते हो कि शेयर में एक proper falling wedge type pattern हमें देखने को मिल रहा है। एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न आप देख सकते हो कि ये शेयर में बन रहा है। साथ ही अगर देखोगे स्टॉक में तो यहाँ से भी अगर आप देखोगे एक प्रॉपर सपोर्ट भी हमें देखने को यहाँ पर मिल जाता है। स्टॉक की अगर बात कर ले तो यहाँ पर आप देख सकते हो सपोर्ट मिला, सपोर्ट लेके शेयर ऊपर की ओर गया, फिर ऊपर से अगर देखें इस पॉइंट से रिजेक्शन हमें देखने को मिलता है, फिर यहाँ पर सपोर्ट मिलता है, फिर ऊपर से अगर देखें इस पॉइंट पे अगेन एंड अगेन रिजेक्शन देखने को मिलता है, फिर अगेन यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिलता है। तो एक proper support and resistance stock में काम कर रहे हैं और यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिला स्टॉक में तो यहाँ से शेयर में और एक अच्छी बढ़त देखने को मिल सकती है। स्टॉक की अगर बात कर ले तो चवालीस रुपये के अराउंड तक के टारगेट यहाँ पर ईजी तरीके से अचीव हो सकते हैं। फोर्टी फोर रुपीज़ तक जाने की ये स्टॉक जो है पूरी कोशिश यहाँ पर कर सकता है। और साथ ही अगर हम बात कर ले तो स्टॉक में आप क्लियरली देख सकते हो एक pole and flag type pattern भी यहाँ पर बन रहा है, एक pole and flag type pattern भी यहाँ पर बन रहा है। जैसे आप देखोगे यहाँ पर एक पॉल क्रिएट हुआ है, एक फ्लैग क्रिएट हो रहा है और ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक यहाँ से और अच्छे रिटर्न दे सकता है। तो ये कुछ पॉजिटिव चीज़ें हैं जिनके ऊपर आप फोकस रख सकते हो। और जैसे डे वन के टाइम फ्रेम पर ये जो रेंज है क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक मिनट गाइस, तो यहाँ पर ये रेंज हमारे लिए क्यों इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर मैंने पहले भी बताया था कि इस लेवल पे एक सपोर्ट रहा है, शेयर ने एक अच्छा सपोर्ट लिया है और इसी रेंज के अराउंड एक कंसोलिडेशन भी किया है। फिफ्टी रुपीज़ का टारगेट हमने रखा था और उसके ओर जाने की कोशिश भी इसकी रहने वाली है। और हमने बोला था कि इसमें अगर देखिए वन मंथ के टाइम फ्रेम पर आपको वेट करना है कि एक प्रॉपर ब्रेकआउट मिले, क्योंकि शेयर अगर देखें यहाँ से भी कई बार रिजेक्शन लेता हुआ नजर आया था और डाउन आएगा आया था। यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद ही स्टॉक में तेजी, ये चीज़ हमने देखी थी। तो यहाँ पर अगर इसने ए लेवल को ही ब्रेक कर दिया तो स्टॉक में यहाँ से भी एक बड़ी तेजी आएगी, तो इसीलिए हम इस पर्टिकुलर लेवल का भी वेट कर रहे हैं। अब बारी आती है किस स्टॉक की जो बोनस दे रहा है और day by day high rise भी लगा रहा है। स्टैंडर्ड कैपिटल मार्केट लिमिटेड पचहत्तर रुपये का स्टॉक है, एक रुपये चवालीस पैसे तक की बढ़त है। स्टॉक काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ रहा है पिछले कुछ टाइम से और कंपनी की ओर से अनाउंस किया गया है एक बोनस, बोनस है टू एच टू वन का, यानी एक शेयर के ऊपर दो बोनस के शेयर आपको मिल जाएंगे। और एक्स बोनस डेट जो है इसकी वो अभी आना बाकी है, तो इस चीज़ का भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। सो आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा, अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर आप किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो प्लीज़ इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस करना है, फिर इन्वेस्टमेंट करना है। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो।